दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले Proxym एमआर टैबलेट के बारे में। Proxym MR tablet Emcure pharmaceutical द्वारा बनाया जाता है। इसमें इटोडैक 200 mg और थियोकोसाइड 4 mg content है और इसकी मार्केट प्राइस एमआरपी तीन सौ पचास रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं Proxym एमआर टैबलेट के यूजेस और सब कुछ। सबसे पहले जानते Proxym एमआर टैबलेट के यूजेस के बारे में। Proxym एमआर टैबलेट का इस्तेमाल दर्द ड्यू टू मांसपेशियों में ऐंठन के में किया जाता है। मांसपेशियों में ऐंठन के कारण दर्द का इलाज। Proxym एमआर टैबलेट अकड़ी हुई मांसपेशियों को आराम देकर और मांसपेशियों में ऐंठन के कारण दर्द का इलाज करता है। यह मांसपेशियों में सूजन को भी कम कर देता है। कुल मिलाकर इससे हिलने डुलने या आसानी रहती है। ये बेचैनी को कम करता है। एक बार जब आप कुछ सुधार लेते हैं तो जैसे चलना या सांस लेने वाले व्यायाम करना शुरू कर सकते हैं, जो आपकी ताकत को अधिक जल्दी वापस पाने में मदद करेंगे। अब जानते Proxym एमआर टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Proxym एमआर के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे मिचली आना, उल्टी, सीने में जलन जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते Proxym एमआर टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Proxym एमआर टैबलेट को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। अब जानते Proxym एमआर टैबलेट किस प्रकार काम करता है। Proxym एमआर टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है, इटोडैक एंड थियोकोसाइड, जो कि दर्द से राहत दिलाते हैं और मांसपेशियों को आराम दिलाते हैं। इसमें से इटोडैक एक non steroidal anti inflammatory N S A I D है, जो कुछ केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है, जिसकी वजह से दर्द या इन्फ्लेमेशन होता है। वही थियोकोसाइड गैर विद्युतकारी तांत्रिक मांसपेशियों को अवरुद्ध घटक नामक श्रेणी से संबंध रखता है। ये मांसपेशियों में कठिनाई या स्पंज से राहत देने के लिए मस्तिष्क की रीढ़ की हड्डी के केंद्र पर काम करता है। यह दर्द से राहत देता है और मांसपेशियों में मूवमेंट में सुधार करता है। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। Proxym एमआर टैबलेट मोच, तनाव, मांसपेशियों में चोट के कारण होने वाले दर्द और मांसपेशियों की ऐंठन से राहत दिलाने में मदद करता है। इसे उपयोग आमतौर पर आराम और फिजिकल थेरेपी के साथ किया जाता है। पेट खराब होने से बचने के लिए इसे भोजन के साथ ले, इससे चक्कर आ सकती है। जब तक आप ये नहीं जान ले कि यह टैबलेट आप पर कैसा असर करती है, तब तक ऐसा कोई काम ना करे जिसमें मानसिक एकाग्रता की ओर ध्यान लगाने की जरूरत हो। अब जानते Proxym एमआर टैबलेट लेते समय शराब का सेवन न करें, क्योंकि इससे बहुत अधिक ड्राइनेस हो सकती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।